आज के समय में जितनी तेजी से बदलाव हो रहे हैं ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है technology के क्षेत्र में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं टॉप 9 Emerging Technology जो कि आने वाले समय में पूरी तरह से इंसानी जीवन को बदल देगा। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको ऐसे टॉप 9 अपकमिंग technology बताने वाला हूं जिसकी मदद से दोस्तों जो इंसान का जीवन है वो पूरी तरह से बदल जाएगा। Let started this video. 3D printing अब तक की सबसे शानदार प्रिंटिंग technology है, यानी 3D printing की मदद से दोस्तों हम कुछ भी प्रोडक्ट को वास्तविकता के रूप में देख सकते हैं। जैसे दोस्तों सकला का बूम बूम की तरह, जैसे दोस्तों हम सकला का बूम बूम में देखते थे, जैसे जैसे जो भी पेंसिल से हम डिजाइन करते थे वो चीज हमें रियलिस्टिक दिखने लगती थी। सेम दोस्तों 3D प्रिंटर का भी काम यही है। 3D प्रिंटर का दोस्तों आज के क्षेत्र में दोस्तों बहुत ज्यादा इस्तेमाल होता है। जैसे दोस्तों साइकिल के पार्ट्स हो गए, एरोप्लेन के पार्ट्स हो गए दोस्तों, जैसे ह्यूमन के पार्ट्स हो गए, जैसे हैंड है और फिंगर्स है दोस्तों, और आपके कान जो गए दोस्तों, आज की दोस्तों इस technology की मदद दोस्तों आसानी से बनाया जा सकता है। और दोस्तों जब ये technology आ जाएगी मार्केट में, ये दोस्तों हर एक क्षेत्र में इस्तेमाल किया जाने वाली सबसे महत्वपूर्ण technology में से एक होगा। और दोस्तों ये technology अब तक की सबसे कारगर technology मानी जा रही, जो कि आने वाले भविष्य को पूरी तरह से बदल देगी 3D printer technology. Self driving car. तो दोस्तों सेल्फ ड्राइविंग कार का बूम हमें आने वाले सालों में बहुत तेजी से देखने को मिलने वाला है। और दोस्तों इसके लिए सेल्फ ड्राइविंग कार के लिए दोस्तों बड़ी-बड़ी कंपनियां टेस्टिंग भी करना स्टार्ट कर चुकी हैं और कई कंपनियां दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगी। जैसे ऑटो पायलट का मोड दोस्तों टेस्ला कार में आपको देखने को मिलता है, जो कि इलॉन मस्क की कंपनी है। दोस्तों इसी तरह दोस्तों सेल्फ ड्राइविंग कार यानी सेल्फ ड्राइविंग कार के आने से दोस्तों पूरी तरह दोस्तों कार की दुनिया में एक बहुत बड़ा बूम आएगा। दोस्तों सेल्फ ड्राइविंग कार आने की वजह से दोस्तों जो लोगों का एक्सीडेंट होता है, बड़े-बड़े जो दुर्घटनाग्रस्त दोस्तों एक, अ, मोमेंट क्रिएट होता है दोस्तों, वो चीजें दोस्तों पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। और दोस्तों सेल्फ ड्राइविंग कार की मदद से दोस्तों एक्सीडेंट, आप दोस्तों जो ड्राइवर्स होंगे, जो दोस्तों उसमें पैसेंजर्स होंगे, वो पूरी तरह से दोस्तों सुरक्षित पाएंगे। ये दोस्तों सेल्फ ड्राइविंग कार technology जो कि अभी दोस्तों हाल ही में दोस्तों चाइना में भी शुरू हो चुकी है सेल्फ ड्राइविंग कार सर्विसेज। ये दोस्तों एक बहुत ही अच्छी technology साबित होगी आने वाले सालों में। Robotics and artificial intelligence.
ऐसे रोबोट जो अब तक आपने फिल्मों में ही देखे होंगे। जी हाँ दोस्तों, आपने फिल्मों में बहुत तरह के रोबोट देखे होंगे जो कि पूरी तरह से इंसानों पे हावी हो सकते हैं, इंसानों जैसा सोच सकते हो, ये सब आपने फिल्मों में देखा होगा। असल जिंदगी में बात करें तो दोस्तों हमें रोबोट्स भी बहुत ज्यादा देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों आप चाहे कहीं की भी अगर बात करो दोस्तों तो आपको robotics, चाहे वो दोस्तों कार मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में हो या फिर बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रियों में दोस्तों, जो कि आज की डेट पे robotics के द्वारा काम ज्यादातर किया जा रहा है। लेकिन दोस्तों आने वाले समय पे अगर दोस्तों साइंटिस्टों ने artificial intelligence जैसे जो रोबोट robotics बेस्ड है उसके ऊपर दोस्तों साइंस बहुत तेजी से काम कर रहा है कि साइंस अभी इतना विकसित नहीं है कि वो इंसानों जैसा समझ वाला रोबोट बना सके और इसके अभी नजदीक भी साइंस नहीं है दोस्तों। तो दोस्तों आप सोच सकते हो इंसान की तरह robotics काम कर सकते हैं। अगर किसी काम को दोबारा बार-बार रिपीट करना हो तो वो काम रोबोट कर सकता है, या फिर दोस्तों किसी चीज को दोस्तों स्मेल करना हो, बहुत सारी ऐसी दोस्तों जो वर्क हैं जो कि आसानी से रोबोट कर सकते, जो इंसान नहीं कर सकते वो robotics द्वारा कराया जा सकता है। आने वाले समय में रोबोट दोस्तों प्रतिदिन वाला काम भी करने लग जाएंगे और इंसान की जिंदगी को आसान बना देंगे। जैसे दोस्तों गंदे बर्तन साफ करना, कपड़े वॉश करना, घर की भारी वस्तुओं को एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट कराना और दोस्तों खाना बनाना, ये सब काम दोस्तों दैनिक कार्य जो भी जितना भी होगा दोस्तों वो रोबोट द्वारा किया जाएगा आने वाले समय में। जिस तरह दोस्तों हमने देखा कि कंप्यूटर की मदद से दोस्तों हमारा जितना भी काम होता था उसे दोस्तों कंप्यूटर की मदद से आसान हो चुका है। सेम दोस्तों इसी तरह आने वाले समय पे robotics भी हमारी पूरी तरह से जिंदगी को बदल देंगे और प्रतिदिन का काम दोस्तों robotics करने लग जाएंगे। सबसोनिक ट्रांसपोर्टेशन हाइपरलूप। दोस्तों साइंटिस्ट ट्रांसपोर्टेशन के क्षेत्र में एक ऐसी technology डेवलप कर रहे हैं जिसका नाम है सबसोनिक ट्रांसपोर्टेशन हाइपरलूप। हाइपरलूप का तो आपको दिमाग में आ गया होगा दोस्तों, जो इलॉन मस्क की कंपनी दोस्तों हाइपरलूप technology को वो विकसित कर रहे हैं। ये दोस्तों एक ऐसी technology साबित होगी जो कि दोस्तों बुलेट ट्रेन से भी तेज चलेगी। ये एक वैक्यूम के अंदर दोस्तों एक छोटी सी ट्रेन के आकार की दोस्तों एक कैबिन टाइप में होगा, उसके अंदर दोस्तों इंसान बैठे होंगे और वो दोस्तों टनल के अंदर मतलब जमीन के अंदर से वो दोस्तों बहुत तेजी से निकलेगी, जो कि बुलेट ट्रेन की स्पीड से भी तेज चलेगी। अचानक बिजली से संपर्क टूटने, मौसम खराब होना, भूकंप जैसी बड़ी-बड़ी समस्याओं से दोस्तों हाइपरलूप technology के ऊपर कोई भी असर नहीं होगा। और दोस्तों आपको जल्द ही देखने को मिल जाएगी दोस्तों इलॉन मस्क के द्वारा, जो कि दोस्तों हाइपरलूप कंपनी जल्द ही दोस्तों अपनी ये सर्विस भी लॉन्च कर देगी और इसे पॉसिबल कर दिखाया है इलॉन मस्क। दोस्तों आने वाली ये technology बहुत बड़ी क्रांतिकारी साबित होगी ट्रांसपोर्टेशन के क्षेत्र में। internet of things हमारे रोजमर्रा के जीवन में उपयोग होने वाली वस्तुएं जैसे मोबाइल, व्हीकल्स, म्यूजिक सिस्टम और इलेक्ट्रॉनिक्स दोस्तों, और जो सेंसर है उनको, या फिर और भी जो डिवाइस है उनको दोस्तों एक नेटवर्क की जोड़ने की technology को दोस्तों internet of things कहा जाता है। इसकी मदद से दोस्तों जैसे हॉस्पिटल में मरीज है उसकी दोस्तों हम घर बैठे उसकी दोस्तों जांच कर सकते हैं, उसको हम दोस्तों आसानी से चेक कर सकते हैं। ये दोस्तों internet of things की मदद से पॉसिबल हो पाता है। जैसे दोस्तों एग्जांपल की समझे बात तो दोस्तों जैसे आप मोबाइल से अपनी कार को कंट्रोल कर सकते हो, या फिर आप अपने फोन से दोस्तों बैठे बैठे आप लाइट्स को कंट्रोल कर सकते हो, किसी चीज को आप कंट्रोल कर सकते हो दोस्तों। ये दोस्तों internet of things कहलाता है, जो कि दोस्तों आने वाले समय पे ये एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रिक्ट हो जाएगा। यानी दोस्तों ये आने वाले समय पे एक बहुत बड़ा बूम लेके आएगी ये technology, जिसका नाम है internet of things. और दोस्तों इस technology के आने के बाद दोस्तों आपके बहुत सारे काम आसान कैसे हो जाएंगे। जैसे दोस्तों आप कमरे के अंदर आओगे तो ऑटोमेटिक दोस्तों लाइट्स ऑन हो जाएंगी। आप दोस्तों किचन में हो, आपने अगर वॉइस से बोल दिया कि ओवन बंद हो जाए तो ओवन ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। आप दोस्तों बोल सकते हो कि मेरा फोन साइलेंट हो जाए, जिस तरह गूगल असिस्टेंट को आप कमांड करते हो, सेम दोस्तों इस technology में आपको देखने को मिलता है, जिसका नाम है दोस्तों internet of things. Brain controlled computer, इसका उद्देश्य ये दोस्तों ब्रेन कंप्यूटर कंट्रोल technology ये है कि इस, आपके दिमाग की मदद से दोस्तों कंप्यूटर्स और अन्य डिवाइसेस को काम को तेजी से किया जा सकता है। इसमें दोस्तों कई तरह की ब्रेन चिप्स है जो कि पूरी तरह से कंप्यूटर बेस्ड होंगी। जैसे दोस्तों आपने देखा होगा न्यूरालिंक कंपनी कर रही दोस्तों, जो कि ब्रेन चिप बनाया है, आपके थॉट प्रोसेस को समझकर दोस्तों वो कंप्यूटर को कंप्यूटर को कमांड देकर दोस्तों रियलिटी में बदल सकती है। कुछ इसी तरह दोस्तों बड़ी-बड़ी कंपनियां इस ब्रेन कंट्रोल्ड कंप्यूटर पे काम कर रही हैं और यह technology दोस्तों आने वाले समय में सबसे महत्वपूर्ण technology होगी, जो कि दोस्तों हम इंसानी दिमाग से तेज हम दोस्तों कंप्यूटर पर काम कर सकते हैं इस ब्रेन कंट्रोल technology की मदद से, जो कि दोस्तों आने वाले समय पे एक बहुत क्रांतिकारी technology साबित होगी। Artificial intelligence pink light farms technology, ये दोस्तों एक ऐसा फार्म होगा जो कि artificial intelligence बेस्ड होगा। इस technology की मदद दोस्तों हम अपने बड़े से एक दोस्तों प्लांट के अंदर खेती कर सकते हैं पिंक लाइट हाई रेज की मदद से दोस्तों। ये दोस्तों technology आने वाले समय पे बहुत बड़े लेवल पे करी जाएगी, क्योंकि दोस्तों बढ़ती जनसंख्या के कारण खेती करना मुश्किल हो चुका है। बढ़ती दोस्तों इस पॉल्यूशन के कारण दोस्तों खेती अच्छे से नहीं हो पा रही है, आपको कीटनाशक कीटाणु देखने को मिलते हैं, जिससे दोस्तों खेती सही से नहीं हो पा रही है। हम artificial intelligence technology की मदद दोस्तों आसानी से हम खेती कर पाएंगे। इसमें ना तो दोस्तों कीटाणु की दिक्कत होगी और दोस्तों आसानी से हम अच्छी फ्रेश वेजिटेबल्स और दोस्तों कई तरह की दोस्तों हम खेतियां कर पाएंगे। और इसका उपयोग दोस्तों अभी रिसेंट दोस्तों ड्रग्स के इस्तेमाल में किया जा चुका है दोस्तों, और तंबाकू की खेती करी जा चुकी है दोस्तों, और वैक्सीन की भी खेती करी जा चुकी है दोस्तों। तो यानी ये दोस्तों technology आने वाले समय पे हमारे लिए एक बहुत बड़ा रोल अदा करने वाली दोस्तों, जिसका नाम है pink light farms artificial intelligence technology. Virtual reality technology. Virtual reality का आप तो नाम सुने होंगे दोस्तों, जिसकी मदद दोस्तों हम आंख में पहनकर एक या फिर दोस्तों 3D चश्मा होता है या फिर एक दोस्तों एक वीआर बॉक्स होता है, उसको हम पहनने के बाद दोस्तों पूरी तरह से रियल एक्सपीरियंस करते हैं किसी भी चीज का, फिर वो चाहे कोई वीडियो हो या फिर इमेजेस हो या फिर दोस्तों किसी तरह का गेम हो। दोस्तों इसमें होता क्या है, कंप्यूटर जनित दोस्तों technology का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें दोस्तों कैमरास लगे होते हैं, सेंसर्स का इस्तेमाल किया जाता है, जो कि आंख पर पहनने के बाद हमें किसी भी चीज का हम रियल एक्सपीरियंस ले सकते हैं वर्चुअल। दोस्तों इसका उपयोग आने वाले समय दोस्तों जैसे हम शिक्षा के क्षेत्र में देख सकते हैं और दोस्तों बड़े-बड़े जो चिकित्सक के क्षेत्र में जो ऑपरेशंस होते हैं दोस्तों, कोई मरीज को अगर कोई भी बड़ी दिक्कत है दोस्तों वर्चुअल रियलिटी की मदद से हम आसानी से ये काम कर पाएंगे। और दोस्तों इसका उपयोग आने वाले समय में बड़े-बड़े क्षेत्रों में भी उपयोग किया जाएगा। और दोस्तों वर्चुअल रियलिटी वाकई में दोस्तों एक बहुत ही अद्भुत technology है, यानी हमें समुद्र के अंदर जाना है दोस्तों, हमें नहीं जा सकते, लेकिन दोस्तों हम वर्चुअल रियलिटी की मदद से दोस्तों आसानी से इसका हम एक्सपीरियंस ले सकते हैं। हमारे दिमाग को यह लगेगा दोस्तों कि हम रियली में हम उस चीज का एक्सपीरियंस कर रहे हैं। ये दोस्तों पॉसिबल हो पाता है वर्चुअल रियलिटी की मदद से, जो कि दोस्तों आने वाले समय पे इसका एक बहुत बड़ा भी बूम हमें देखने को मिलने वाला है। Space trip, human space flight. दोस्तों ह्यूमन स्पेस फ्लाइट की जो technology है ये हमें अभी प्रेजेंट में देखने को मिल चुकी है दोस्तों वर्जिन गैलेक्टिक के द्वारा, और दोस्तों अब हमें ब्लू ओरिजिन के द्वारा भी देखने को मिल चुकी है। दोस्तों जल्द ही इंसान भी अब अंतरिक्ष की यात्रा आसानी से कर पाएंगे। और दोस्तों इसको कारनामा भी कर दिखा दोस्तों दो कंपनियों जैसे वर्जिन गैलेक्टिक ने अपने दोस्तों रिचर्ड ब्रैंसन भी जा चुके दोस्तों स्पेस की यात्रा कर चुके हैं। इसी तरह दोस्तों अमेजॉन सीईओ जेफ बेजोस भी कर चुके दोस्तों। लेकिन दोस्तों अब मैं आपको बता दूं, ये जो technology दोस्तों आने वाले समय पे हम जिस तरह यहां से मुंबई घूमने जाते थे दोस्तों, हमारे जैसे ज्यादा ज्यादा 15 से बीस हजार रुपए मुंबई जाने पे लग जाते दोस्तों, कहीं भी किसी भी शहर में हमें जाना पड़ता था, उसी तरह दोस्तों अब हमें अंतरिक्ष की यात्रा भी आसानी से कर पाएंगे। इसके लिए दोस्तों बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंपनियां काम कर रही हैं, जो कि स्टार्टअप कंपनियां भी हैं। जैसे दोस्तों यूएसए में बहुत सारी स्टार्टअप कंपनियां जो कि कम से कम किराए में स्पेस यात्रा कराने के लिए दोस्तों काम कर रही हैं। और दोस्तों अभी तक अंतरिक्ष में 600 से ज्यादा लोग जा चुके हैं जो कि अभी तक काम कर रहे हैं अंतरिक्ष में। और दोस्तों इसके लिए स्पेस एक्स काफी तेजी से काम कर रहे हैं दोस्तों इस मिशन पर। और दोस्तों स्पेस फ्लाइट मिशन दोस्तों आसानी से दोस्तों आप अंतरिक्ष की भी यात्रा कर पाओगे। इसके लिए दोस्तों 2030 तक इलॉन मस्क जैसे लोग दोस्तों अंतरिक्ष पे होटल्स और बस्तियां बसाने पे काम कर रहे हैं। तो आने वाले समय दोस्तों technology का बूम हमें बहुत तेजी से देखने को मिलने वाला है, तो इसलिए दोस्तों अभी से आप प्रिपरेशन कर दो स्टार्ट technology की इस दुनिया में। दोस्तों अगर आपको वीडियो थोड़ा भी अगर अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना जिन्हें दोस्तों इंटरेस्ट हो technology में, और कमेंट करना मत भूलना दोस्तों आपको कौन सी technology अच्छी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताएं।